नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? मैं आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और आज का जो वीडियो है वो है snakeplant के ऊपर कि आपको snakeplant को कैसे रखना है, कैसे केयर करनी है। अभी सर्दियों का टाइम भी है तो आप इसके साथ में किन-किन बातों का ध्यान रखें वो सब मैं आपको इस वीडियो में शेयर करूंगी। और इसको आपने कैसे आप इसे नए प्लांट्स बना सकते हो कटिंग से हर या पानी में, हर तरह की बातें मैं इस ब्लॉग में शेयर करूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले जो ये snakeplant है ये आप देख रहे होंगे, इसकी लंबी लंबी तलवार शेप की पत्तियां होती हैं और ये दो तरह का होता है। एक होता है बिल्कुल हरे आ, आ, लाइन वाला जो आप देख रहे हो, जैसे सांप का की ऊपर की चमड़ी होती है उसी तरीके का ये प्लांट होता है। एक डार्क ग्रीन कलर की पत्तियां होती है और एक के बॉर्डर में आपको येलो कलर की पत्तियां, कलर आपको दिखेगा, येलो कलर की लाइन आपको दिखेगी। ये दो तरह के होते हैं और एक इसमें छोटी वैरायटी होती है, वो मैं आपको भी आगे दिखाऊंगी। तो जो ये snakeplant होता है ये आउटडोर और इंडोर दोनों में बहुत अच्छे से चलता है। मैं ये नहीं बोलूँगी कि आपको snakeplant को धूप की ज़रूरत नहीं होती है। हाँ, हफ्ते में एक दिन आप इसे धूप में निकाल सकते हो, पर अगर आप इसे अंदर रखोगे तो ऐसा नहीं है इसकी ग्रोथ नहीं होगी। अगर आप इसे धूप में रखते हो तो कोशिश कीजिएगा कि ऐसी जगह में इसे रखें जहाँ पे दो या तीन घंटे की धूप इसे मिले। अगर आप इंडोर में रख रहे हो तो उस टाइम पे आपको इसको हफ्ते में एक दिन अच्छे से धूप तो देनी ही है इस प्लांट को, और पानी कम देना है। पानी मतलब तभी देना है जब इसकी मिट्टी बिल्कुल ड्राई रहेगी। और गमले में इसकी ग्रोथ होती है पर थोड़ी सी स्लो ग्रोथ इसकी होती है। आ, जो आप मेरा ये प्लांट देख रहे हो इसको साल डेढ़ साल में इसकी इतनी ग्रोथ हुई है, इतना घना ये हुआ है। और अगर आप इसे ज़मीन में लगाते हो तो ये थोड़ी सी इसकी गमले के हिसाब से थोड़ी सी ग्रोथ इसकी ज़्यादा हो जाती है। दूसरी बात करते हैं इसको इंडोर में रखने की। अगर सपोज़ आपने इसे धूप में रखा है तो मैंने जैसे बताया तीन से चार घंटे की धूप, अगर आप इसे ऐसी जगह रख रहे हो जहाँ पे ब्राइट रोशनी पड़ रही है और लेकिन इसके ऊपर रूफ है तो वहाँ पे भी ये अच्छे से सर्वाइव करेगा। लेकिन अगर आप ऐसी जगह रखते हो डार्क प्लेस में जैसे बेडरूम में, तो कोशिश करें कि इसे बिल्कुल कम पानी दें, क्योंकि ये जो प्लांट है ये बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन रिलीज़ करता है। तो नॉर्मली जैसे अस्थमा के पेशेंट होते हैं या आप इसे अपने घर के किसी भी कोने में, बेडरूम्स में मोस्टली आप इसे रख सकते हो। वास्तु के हिसाब से भी इस प्लांट को शुभ माना जाता है। और इस प्लांट की जैसे अगर आप छोटे पॉट में भी इसे लगाते हो तो भी ये अच्छे से सर्वाइव करता है, और अगर आप किसी बड़े पॉट में इसे लगाते हो तो भी अच्छे से सर्वाइव करता है। और अब बात करते हैं खाद की। तो इस प्लांट को ये बहुत ज़्यादा हाई फीडर नहीं होता है। इस प्लांट में आप महीने में एक दिन अपनी सिंपल सी वर्मी कंपोस्ट जो आती है वो आप डाल सकते हो, तभी भी ये बहुत अच्छा ग्रो ग्रो करेगा। ऐसे से खाद की ज़रूरत नहीं होती है। इसी तरह इसकी ये छोटी वाली वैरायटी भी है, इसमें भी आपको सेम ही होता है। इसको भी पानी की रिक्वायरमेंट कम होती है। धूप में भी आप रखो तो तीन से चार घंटे ही धूप में रखना, इंडोर में भी रख सकते हो। इस वाले प्लांट को या तो आप मिट्टी में लगाना चाहते हो तो आप मिट्टी में लगा सकते हो। अगर आपको पानी में लगाना है तो कोशिश करिए कि सिर्फ जो जड़ों का हिस्सा है वो ही इसका पानी में डिपो, अच्छे से रूट क्लीन क्लीन करी हो आपने, और फिर इसको आपने इस तरह से पानी पानी में आप लगा सकते हो। अगर आपने मिट्टी में इसे लगाया है तो कोशिश करें कि इसको आप पानी तभी दें जब इसकी मिट्टी पूरी तरह से ड्राई हो जाए, तभी इसे पानी दें, अदरवाइज़ इसे पानी ना दें, ये गल के ख़राब हो जाता है प्लांट। अब बात करते हैं इसको लगाने की। तो या तो आप नर्सरी से डायरेक्ट लेके इसे लगा लीजिए, तो वो भी अगर आपके आपको पैसा वेस्ट नहीं करना है और कहीं से आपको छोटी से छोटी कटिंग भी इसकी मिलती है तो वो भी आपकी अच्छे से ग्रोथ कर लेती है। लेकिन हाँ, जब आप इसे लगाएंगे तो आपकी 50 परसेंट मिट्टी होनी चाहिए और 50 परसेंट ही आपकी रेत होनी चाहिए। मतलब कहने का मतलब है कि रेत की क्वांटिटी भी अच्छी होनी चाहिए। इस इस पौधे को पानी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो ये इस तरह से आप देख रहे होंगे ये ख़राब हो जाता है, इसकी पत्तियाँ अजीब सी फंगस लग जाता है उनमें और वो ख़राब होने लगती हैं। अब बात करते हैं सर्दियों की कि सर्दियों में इस प्लांट को कैसे रखना है। तो आपको क्या करना है ना, सर्दियों में तो इस प्लांट को जितना आप मतलब गर्मियों में पानी देते थे उसका भी आधा ये हो जाता है आ, सर्दियों में। और सर्दियों में से ब्राइट जो एकदम ब्राइट सनलाइट होता है वो इसको चाहिए होता है, क्योंकि आ, अगर आप बिल्कुल इसे डार्क प्लेस में आपने रखा हुआ है जहाँ पे बिल्कुल ही, तो इसकी जगह आप थोड़ी सी चेंज कर दें, थोड़े से जहाँ से आपको खिड़की के पास में से रख दें जहाँ से रोशनी से मिलती रहे। और हाँ, इसकी जो ग्रोथ भी है वो सर्दियों में थोड़ी स्लो हो जाती है। इसके ख़राब होने के चांसेस तभी सर्दियों में होते हैं जब आपने इसमें ओवर वाटरिंग कर दी हो। बाकी अगर इसकी ग्रोथ थोड़ी स्लो हो जाती है विंटर्स में तो उसमें कोई घबराने की बात नहीं, बस इन दो बातों का आप ध्यान रखें, ओवर वाटरिंग ना करें और इसको धूप में रखें। बाकी आप इसकी कटिंग चाहे सर्दियों में लगाएं चाहे गर्मियों में लगाएं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, आराम से ये सर्वाइव कर लेता है। तो यही थी जो मेन बातें हैं snake plant के साथ में, और जो मैं अपने snake plant के साथ में डेढ़ दो साल से एक्सपीरियंस कर रही हूँ वही मैंने आप लोगों से शेयर करी है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो आपको तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा, और अगर मेरे चैनल पे आप ऐसे ही और वीडियो चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अब मिलते हैं सीधे नेक्स्ट व्लॉग में। Okay bye.